Hello friends, welcome to BeTech. मेरा नाम है मोहित और आज हम एक ऐसी टेक्नोलॉजी की बात करने वाले हैं जो काफ़ी लोगों के जेब में पाई जाती है और एक काफ़ी यूज़फुल चीज़ है। काफ़ी लोग इसे डरते हैं, इसके लिए शायद इसे नहीं खरीदते, लेकिन जिन्हें इसका सही तरीका पता है वो इससे काफ़ी फ़ायदे निकाल लेते हैं। तो मैं बात कर रहा हूँ भाई साहब Credit Cards की। तो Credit Cards एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो अगर आप डिसिप्लिन तरीके से यूज़ करें और आपको पता हो कौन से प्रोडक्ट अच्छे हैं तो आप मैक्सिमम बेनिफिट्स इनसे निकाल सकते हैं in form of cashbacks, lounge access, lot of discounts जब सेल वगैरह लगती है तो काफ़ी बढ़िया चीज़ है। तो हम बात करेंगे पहले कि क्रेडिट कार्ड लेना चाहिए या नहीं। दूसरी हम बात करेंगे क्या डिसिप्लिन है जिससे फॉलो करने से आपको क्रेडिट कार्ड यूज़ करने में कभी भी कोई दिक्कत नहीं आएगी और आपका क्रेडिट स्कोर कभी भी इम्पैक्ट नहीं होगा। और लास्ट में मैं आपको बताऊंगा टॉप चार क्रेडिट कार्ड जिन्हें मैं पर्सनली यूज़ करता हूं और जिनसे मैंने लगभग पचास हज़ार का कैशबैक निकाला है इन लास्ट थ्री इयर्स में। तो क्रेडिट कार्ड यूज़ करके भी आप काफ़ी फ़ायदे ले सकते हैं और इससे आप काफ़ी ज़्यादा कैशबैक निकाल सकते हैं। तो सारे डिटेल्स हम बात करेंगे, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ऑल राइट, तो पहला सवाल, क्या हमें क्रेडिट कार्ड यूज़ करना चाहिए? यस, डेफिनेटली यस। अगर आज के ज़माने में आपके पास कहीं से फिक्स सोर्स ऑफ इनकम आ रहा है थ्रू एनी सोर्सेज, देन एक से दो क्रेडिट कार्ड यूज़ करना बहुत ज़रूरी है। पहला पॉइंट, क्रेडिट कार्ड यूज़ करने से आपको अपने स्पेंडिंग हैबिट्स का ट्रैक रहता है। मोस्टली सारे क्रेडिट कार्ड या फिर उनके एप्लीकेशन को जब आप यूज़ करेंगे तो उसमें वो आपको मंथ वाइज, कैटेगरी वाइज बताएंगे आपने कहाँ पे कितना खर्चा किया है, जिससे आप अपने स्पेंडिंग हैबिट्स को ट्रैक कर सकते हैं और नेक्स्ट मंथ में कुछ आप प्लान वगैरह कर रहे हैं तो आप वहाँ पे कंट्रोल कर सकते हैं स्पेंडिंग को। तो ये बहुत ज़रूरी है वहाँ पे। नेक्स्ट, आपको 45 डेज़ का एक फ्री इंटरेस्ट पीरियड मिलता है। अगर आप कैश या फिर डेबिट कार्ड या जीपे के थ्रू पेमेंट करते हैं तो डायरेक्टली वो आपके बैंक अकाउंट से खाली हो जाता है। वहीं आप क्रेडिट कार्ड से पे करते हैं तो आपको 45 डेज़ का एक इंटरेस्ट फ्री पीरियड मिलता है। सेम अमाउंट ऑफ मनी या तो आप बैंक में रख के इंटरेस्ट कमाइए या फिर आप कहीं इन्वेस्ट कर सकते हैं उसे। तीसरा फ़ायदा है, इस पर काफ़ी सारे कैशबैक, रिवॉर्ड पॉइंट्स और बहुत सारे बेनिफिट्स आपको मिलते हैं, लाइक लाउंज एक्सेस। तो ये जो फीचर्स है ये क्रेडिट कार्ड ही आपको देता है। लाइक आप कैश के थ्रू या फिर डेबिट कार्ड वगैरह यूज़ करते हैं, वहाँ पे मोस्टली सब आपको बेनिफिट्स नहीं मिलते। तो क्रेडिट कार्ड यूज़ करने से आप कहीं कहीं पे आपको एक प्रिविलेज भी मिलता है। जैसे सेल वगैरह आती है, बिग बिलियन डे या फिर अमेज़न पे कोई सेल वगैरह लगा है, तो वहाँ पर आपको वेरियस Credit Cards के ऑफर आते हैं, तो उस वक्त आपको इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाता है in addition to the regular cashback this card give. और वही मैं, मैं सारे Credit Cards की आज बात करूँगा जब मैं टॉप फोर Credit Cards की बात करूँगा। आखिर जो एक बेनिफिट मुझे लगता है आखिर में कि वो बेनिफिट बहुत कम लोगों को दिखता है ईजिली। जैसे आप अगर क्रेडिट कार्ड ऐसे जगह पे स्पेंड यूज़ कर रहे हैं जहाँ पे सारी फैसिलिटी है, कैश पेमेंट, जी पे, फ़ोन पे वगैरह वगैरह, डेबिट कार्ड, तो क्रेडिट कार्ड पे यूजुअली एक चार्ज देना पड़ता है वहाँ के पेमेंट। जैसे आप रेस्टोरेंट वगैरह में गए, आपने पाँच हज़ार का खाना खाया तो लगभग दो परसेंट का उसे चार्ज देना पड़ेगा, जो होता है, जो कि होता है सौ रुपये। अब ये सौ रुपये इसने ऑलरेडी अपने फूड बिल में डिवाइड करके रखा हुआ है। उसने एक कैलकुलेशन बनाया है, एक एवरेज निकाला है, उसके हिसाब से उसने अपने फूड बिल को ऑलरेडी इन्फ्लेटेड रखा हुआ है। तो अब ये जो चार्ज है, ये आप चाहे कैश से पे करें या फिर आप आ, कोई भी पेमेंट ऐप से करें या फिर डेबिट कार्ड से करें, ये सभी को इक्वली देना है। वहीं पर जो क्रेडिट कार्ड से पे करने वाला है वो इस फ़ायदे में हो जाता है कि एटलीस्ट वो इस सर्विस का यूज़ कर रहा है। तो अब हम बात करते हैं क्रेडिट कार्ड यूज़ करने के डिसिप्लिन की, बट उससे पहले मैं बात करता हूँ क्रेडिट कार्ड को लेके जो डर है। जो सबसे पहला डर है लोगों को वो है ओवर स्पेंडिंग को लेके, कि हम क्रेडिट कार्ड लेने का बहुत ज़्यादा खर्चे करने लगेंगे, और वो बहुत ही कॉमन डर है और सही भी डर है, क्योंकि आजकल स्टूडेंट्स को भी क्रेडिट कार्ड्स के लिए एलिजिबल बना दिया जाता है, जिससे वो पीयर प्रेशर में आके काफ़ी ज़्यादा चीज़ें खरीद लेते हैं और फिर पे नहीं कर पाते। तो येस, क्रेडिट कार्ड यूज़ करना बहुत ही कॉशियसली यूज़ करना पड़ता है ओवर स्पेंडिंग से बचने के लिए। दूसरा होता है कि क्रेडिट कार्ड में आपको चार्जेस देने पड़ते हैं ईयरली, लाइक जैसे कि ढाई सौ से लेके दस हज़ार तक वो चार्जेस होते हैं। तो कुछ लोग डरते हैं कि शायद हम क्रेडिट कार्ड ले तो लेंगे बट हम उतनी बेनिफिट्स नहीं ले पाएंगे और हम बेवजह का सिर्फ ईयरली चार्जेस देते रह जाएंगे, तो वो इससे भी बचना चाहते हैं। दैट इज़ ऑल्सो करेक्ट. लेकिन अगर आपको क्रेडिट कार्ड का यूसेज सही तरीके से आता है तो आप इस चीज़ को बहुत अच्छे से यूटिलाइज़ कर सकते हैं। तीसरा जो है, क्रेडिट कार्ड में लोगों को लगता है कि भाई मैंने ले तो लिया सामान, लेकिन मैं उसे नेक्स्ट ई एम आई या मैं सब टाइमली पेमेंट नहीं कर पाऊँगा, और इंटरेस्ट रेट इतना हाई होता है क्रेडिट कार्ड पे, तो मैं उस डेट ट्रैप में फंस जाऊँगा, फिर मैं इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट देता रह जाऊँगा। करेक्ट, वो भी सही है। तो ये सब चीज़ों के लिए मैं आपको क्रेडिट कार्ड यूज़ करने का एक डिसिप्लिन बताऊंगा जिससे आपको ये सब दिक्कतें नहीं होंगी। क्रेडिट कार्ड में येस, यूज़ करने में आपको कॉस्ट भी लगता है और दिक्कतें भी आती हैं, लेकिन जो एक चीज़ एब्सोल्युटली फ्री है और जिसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होगी वो है BeTech को सब्सक्राइब करना। ओके, तो कंटिन्यू करते हैं। अब हम आते हैं डिसिप्लिन के ऊपर कि क्या पॉइंट्स फॉलो करना चाहिए जिससे आप कभी भी क्रेडिट कार्ड के इन सारे प्रॉब्लम्स में आप नहीं फंसेंगे। तो सबसे पहला जो मुझे लगता है कि आप अगर क्रेडिट कार्ड ओन कर रहे हैं तो हर जगह क्रेडिट कार्ड यूज़ करने की आदत डालिए। शायद आपको ये गलत लगे कि भाई ऐसा क्यों मैं कह रहा हूँ। पहली बात, जैसे मैंने आपको थर्ड पॉइंट बताया था क्रेडिट कार्ड के बेनिफिट की, कि वहाँ पर क्रेडिट कार्ड का जो कॉस्ट है, सर्विस चार्ज है, आई मीन जो प्रोसेसिंग फ़ीस वगैरह का जो भी चार्जेस है, वो आप कहीं भी पेमेंट करते हैं तो वो इक्वली डिवाइडेड होता है। तो इस वजह से क्रेडिट कार्ड यूज़ करना चाहिए। प्लस फोर्टी फाइव डेज़ का आपको इंटरेस्ट फ्री पीरियड मिलता है। तो yes, always try to use credit card wherever possible, और अपने बैंक अकाउंट में जो बचे हुए पैसे उन्हें संभाल के रखिए जो आपको कभी भी ज़रूरत हो सकते हैं। दूसरा अगर मैं बात करूँ तो अपने क्रेडिट कार्ड से भैया भूल के भी कभी कैश विड्रॉल मत कीजिए, क्योंकि ये आपके क्रेडिट स्कोर पे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करते हैं। इसके लिए आपको क्रेडिट कार्ड काफ़ी ज़्यादा लुक्रेटिव ऑफर्स देते हैं कि भाई इतना कैश विड्रॉल कर सकते हैं, आप इतना कर सकते हैं। पहली बात तो आपको उस पर काफ़ी ज़्यादा प्रोसेसिंग चार्ज देने पड़ते हैं, ढाई परसेंट तक प्रोसेसिंग चार्ज देना पड़ता है, प्लस उसके ऊपर इंटरेस्ट लगता है अच्छा खासा जब अगर आपने एक भी दिन उसे लेट किया तो। इसीलिए गलती से भी आप कभी भी क्रेडिट कार्ड से कैश मत निकालिए। थर्ड डिसिप्लिन में आपको अपने क्रेडिट कार्ड को खुद भी ट्रैक करना है। जैसे कि मैं बारह क्रेडिट कार्ड यूज़ करता हूँ, बट मैं सबका एक एक्सेल शीट मेंटेन करके रखता हूँ, जिसमें मैं सबके क्रेडिट लिमिट, इस मंथ का बिल कितना है, टोटल आउटस्टैंडिंग कितना है और मेरा टोटल बिल कितना बना है, यानी ओवरऑल मेरा क्रेडिट कार्ड का बिल कितना आ रहा है, वो सारे मैं लिख के रखता हूँ। रिटर्न रिफंड सब कुछ मैं उसमें ट्रैक करते रहता हूँ। आप खुद भी ट्रैक करिए जिससे आपको पता लगेगा, या फिर आप एक थर्ड पार्टी ऐप भी यूज़ करते हैं, जैसे कि मैं क्रेड यूज़ करता हूँ। I am not promoting CRED here, but मुझे वो क्रेड बहुत एक अच्छा ऐप लगा है, जिसमें आपको क्रेडिट कार्ड अगर आप इंटीग्रेट कर देंगे तो आपको उसका बिल, पेमेंट डेट, कुछ चार्जेस एक्स्ट्रा कुछ अलग रहे, वो सारे डिटेल्स आपको मिल जाते हैं। तो उस तरीके से मेरे को क्रेड ऐप बहुत सही लगा। और एक ध्यान रखिएगा, जब आप ट्रैक कर रहे हैं तो ये भी आप ट्रैक करिएगा कि आपका क्रेडिट यूटिलाइजेशन थर्टी परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो लाइक अगर आपका एक लाख का क्रेडिट कार्ड का लिमिट है तो आप थर्टी थाउजेंड से कभी भी उसे ज़्यादा मत यूज़ करिए। अगर से for example once in a while चलता है, जैसे आपको कुछ ऑफर वगैरह आया और आपको लेना है तो चल जाता है, लेकिन इट्स रिकमेंडेड कि आप इमीडिएटली बिल जनरेट होने से पहले वो पेमेंट कर दीजिए जितना, और सिर्फ थर्टी परसेंट का ही लिमिट रखिए। उससे क्या होता है कि आपका क्रेडिट रिपोर्ट अच्छा रहता है और नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं जाता, क्योंकि बैंकर्स को लगेगा कि अगर आप फ्रीक्वेंटली थर्टी परसेंट से ज़्यादा यूज़ करो, यानी आपका कैश फ्लो उतना नहीं है, तो वो आगे आपको उन्हें डर लगने लगा कि आप शायद क्रेडिट कार्ड का बिल टाइमली पेमेंट ना कर पाओ, तो इस वजह से आपका क्रेडिट जो रिपोर्ट है वो इम्पैक्ट हो सकता है और आपका क्रेडिट स्कोर नीचे आ सकता है। चौथा और सबसे इंपॉर्टेंट जो डिसिप्लिन है वो आपको ये करना है कि आपके पास जितना टोटल सेविंग्स है या फिर जो जितना भी टोटल आपके पास इन हैंड कैश है लिक्विडेट कर सकते हो आप, उससे ज़्यादा कभी भी आप क्रेडिट कार्ड का बिल्स या फिर क्रेडिट कार्ड पर स्वाइप मत मारो कहीं भी। तो जैसे आपके पास पास फॉर एग्जांपल अभी आपका एक लाख का सैलरी आया है, जिसमें से आपका मंथली खर्चा फिफ्टी थाउजेंड आपने निकाल दिया, आपके पास बस है पचास हज़ार, बाकी आपके पास पहले का तीन लाख का सेविंग पड़ा है, तो आपके पास साढ़े तीन लाख है एट द गिवन मोमेंट. तो at any point of time कभी भी साढ़े तीन लाख से ऊपर का आप स्वाइप मत मारिए अपने क्रेडिट कार्ड से, यानी आपके पास अगर जितने भी क्रेडिट कार्ड है टोटल। मेडिकल इमरजेंसी वगैरह आती है तो उस केस में आप मार सकते हैं, लेकिन इट्स ऑलवेज रिकमेंडेड कि आपके पास जितना भी cash in hand flow available है उससे ज़्यादा कभी भी आप क्रेडिट कार्ड को स्वाइप मत मारिए। इससे क्या होगा कि आप वर्स्ट केस में अगर आपको नेक्स्ट मंथ कुछ इंपैक्ट होने वाला है, जैसे कोविड में हुआ था, लोगों के जॉब्स वगैरह चले गए थे, तो अगर सडनली कुछ प्रॉब्लम्स आते हैं तो आप वो पेमेंट करके एटलीस्ट या फिर थोड़ा थोड़ा पेमेंट करके आप अपने क्रेडिट कार्ड का जो आउटस्टैंडिंग है उसे आप क्लोज ऑफ कर सकते हो और आपको बहुत ज़्यादा जो इंटरेस्ट है वो पे नहीं करना पड़ेगा। सो, अब बात करते हैं टॉप फोर क्रेडिट कार्ड की जो आप 2023 में कंसिडर कर सकते हो और जिन्हें मैंने पर्सनली यूज़ करे काफ़ी बेनिफिट्स निकाले हैं। तो पहला जो मेरा सबसे फेवरेट क्रेडिट कार्ड है वो है Flipkart का। This is again with Axis Bank, Flipkart के साथ को ब्रांड किया है। ये मेरा सबसे फेवरेट इसलिए क्योंकि इसके ऊपर मुझे Flipkart से मैं कुछ भी खरीदा तो flat five percent and that is unlimited. तो चाहे ग्रॉसरी हो या गैजेट्स वगैरह हो, वो Flipkart पे आपको ये फाइव परसेंट दे देता है। Flipkart से ही मैं मोस्टली चीज़ें खरीदता हूँ तो इसलिए मेरा फेवरेट भी है। इसने मुझे अभी तक अट्ठाईस हज़ार का कैशबैक दिया है।
तो एक तो Flipkart से आप कुछ भी खरीदे फाइव परसेंट मिलता है। Flipkart से दूसरा जो मैं, मैंने बेनिफिट्स बहुत रीप किया कि मैं एयर बुकिंग्स बहुत करता था Flipkart से। आपको शायद ना पता हो, लेकिन Flipkart पे आप फ़्लाइट बुकिंग, अब तो होटल्स भी आ गए हैं, तो वहाँ से आप कुछ भी करते हैं बुकिंग तो आपको वहाँ पे भी फ्लैट फाइव परसेंट मिलता है। लाइक उसका जो पार्टनर है Flipkart का वो है इक्सिगो ट्रैवल में, उसके भी ऑफर्स मिलते हैं, प्लस Flipkart का तो फ्लैट फाइव परसेंट उसमें मिलता ही है। तो इस वजह से मेरा जो शॉपिंग हो गया, ऑनलाइन शॉपिंग और ट्रैवलिंग हो गया, वो यहाँ पे दोनों नीड फुलफिल हो जाती है। बाकी इसके जो पार्टनर्स हैं like Cleartrip, Cult Fit, P V R, Swiggy, Tata Play, Uber, यहाँ से आप कुछ भी खरीदते या ट्रांजेक्शन करते हैं तो आपको फ्लैट फोर परसेंट का मिल जाता है अनलिमिटेड। तो ये भी बहुत बढ़िया ऑफर है उस मामले में। और जो सबसे बेस्ट पार्ट इस कार्ड की मुझे लगती है कि आपको डेढ़ परसेंट फ्लैट मिलता है आप ऑफलाइन ट्रांजेक्शन करें तो भी। तो ये मुझे उस मामले में भी काफ़ी यूज़फुल लगता है और इससे मैंने लगभग अट्ठाईस हज़ार जैसे मैंने आपको बताया कैशबैक निकाल लिया है। बाकी इस क्रेडिट कार्ड को जो चार्जेस है वो है five hundred rupees plus G S T. लेकिन अगर आप दो लाख के ऊपर यूज़ करते हैं और मेरा वो लिमिट पास हो जाता है यूजली, तो वो आपका जो चार्जेस है वो वेव ऑफ हो जाता है। तो अभी तक मुझे इस कार्ड पे कोई चार्जेस नहीं लगे। और अगर आप लकी हैं तो Flipkart यूजुअली एक, एक बार साल में ऑफ़र निकालता है जब ये कार्ड वो फ्री देता है। तो मेरे भाई को मैंने दिलाया था तो वहाँ पे एक कार्ड उसे फ्री मिला है। सारे बेनिफिट सेम है, कोई डिफरेंस नहीं है, लेकिन वहाँ पर credit card life time free मिला है। तो अगर वो ऑफर आपको मिलता है फिर तो भाई ये एकदम ही बढ़िया क्रेडिट कार्ड है। तो आंख बंद करके आप ये क्रेडिट कार्ड ले सकते हैं। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट जो मेरा फेवरेट क्रेडिट कार्ड है वो HDFC Millennia का क्रेडिट कार्ड। ये credit card Diners Black edition है मेरे पास, बट आपके पास नॉर्मल कार्ड भी रहे तो सेम बेनिफिट मिलते हैं आपको। One thousand rupees plus G S T इसका चार्जेस है, बट इनिशियली जब मुझे मिला था तो कुछ ऑफर था जिसमें I to spend certain amount within sixty days and ये लाइफ टाइम फ्री हो गया था मेरे लिए तब से। नहीं तो इस पर ऊपर आप smart buy sorry smart pay का ऑप्शन भी वगैरह ऑन रख सकते हैं, जहाँ पर ऑटो डेबिट का अगर फीचर आपने ऑन किया तो वहाँ उस सिनेरियो में भी ये फ्री हो जाता है। नहीं तो अगर आप एक लाख से ज़्यादा स्पेंड करते हैं देन आपका चार्ज वेव ऑफ हो जाता है। वैसे तो ये फ्लैट वन परसेंट आपको कैशबैक देता है इन एवरी सिनेरियो, लेकिन ये तब बहुत ही यूज़फुल हो जाता है जब आप इसके वेबसाइट के थ्रू जाते हैं, that is smart buy. Smart buy पे जाकर अगर आप देखेंगे तो आपको काफ़ी सारे इनके पॉपुलर जो पार्टनर्स है वहाँ पर ये फाइव परसेंट कैशबैक देता है। Like EaseMyTrip, Yatra, I R C T C पे भी ये फाइव परसेंट कैशबैक देता है अगर इसके पोर्टल के थ्रू आप स्मार्ट बाई के थ्रू जाके बुकिंग करते हैं। तो काफ़ी सारे जो इसके पार्टनर्स हैं उनके उस पोर्टल पे जाके आप अगर वहाँ से आप करेंगे ट्रांजैक्शन तो आपको फ्लैट फाइव परसेंट मिलता है। इसलिए ये बेस्ट है उसमें कि आपको एक काफ़ी सारे इनडायरेक्टली आपको ये फाइव परसेंट दे रहा है, आपको वेबसाइट के थ्रू जाना पड़ेगा। इस कार्ड पे ये इस कार्ड, ये कार्ड इसलिए भी अच्छा है क्योंकि एच डी एफ सी का कार्ड है, तो एच डी एफ सी का आपने देखा होगा सेल वगैरह में काफ़ी फ्लैट आपको ऑफर्स मिल जाते हैं। अगर आप एप्पल प्रोडक्ट्स वगैरह खरीदते हैं तो उसमें काफ़ी ऑफर्स मोस्टली एच डी एफ सी देता है, तो उस मामले में भी ये कार्ड काफ़ी बढ़िया है। पॉइंट रिडेम्पशन की बात मैं बताना भूल गया, जैसे Flipkart एक्सिस की कार्ड है उसके अंदर पॉइंट आपका सीधे सीधे जो भी आपका बनता है कैशबैक वो नेक्स्ट साइकिल में डिडक्ट हो जाता है, तो इसलिए Flipkart एक्सिस का मुझे बेस्ट पार्ट लगा। लेकिन इसके अंदर क्या होगा कि आपका रिवॉर्ड पॉइंट जमा होगा और आप जैसे ही 500 का लिमिट क्रॉस होगा आप उसे रिडीम कर सकते हैं। देयर इज़ नो कन्वर्जन और प्रोसेसिंग फ़ी, जितना भी आपका पॉइंट जमा हुआ है एग्जैक्टली उतने अमाउंट का आप कैश इसे रिडीम कर सकते हैं। और भी तरीके हैं रिडेम्पशन, रिडेम्पशन के, but I would always suggest and I prefer to redeem through cash, क्योंकि उसमें आपका कोई भी कन्वर्जन फैक्टर वगैरह नहीं लगता और आपको जितना आपका रिवॉर्ड पॉइंट जनरेट हुआ है एग्जैक्टली उतने का ही आपका बिल में माइनस हो जाता है। तो that way also it is very good. And इस कार्ड ने HDFC Millennia ने मुझे लगभग अभी तक बारह हज़ार तक का कैशबैक दिया है। Third card if I talk about, ये है मेरा card from ICICI bank, Amazon Pay, Amazon के साथ इन्होंने को ब्रांड किया अमेजॉन पे का। काफ़ी लोगों के पास ये कार्ड है क्योंकि फर्स्ट ऑफ ऑल ये फ्री कार्ड है और ये मेरा खुद का पहला कार्ड था, क्योंकि जब मैंने ज्वाइन किया था तब मैंने एक फ्री क्रेडिट कार्ड लेने का ही प्लान किया था। तो ये कार्ड इसलिए बहुत यूज़फुल है, जैसे Flipkart एक्सिस आपको फाइव परसेंट देता है Flipkart के वेबसाइट पे, वैसे ये कुछ भी अमेजोन से आप ट्रांजेक्शन करते हैं तो वहाँ पे आपको फाइव परसेंट मिलता है। लेकिन आई थिंक अमेजोन कुछ कुछ कंडीशन में कभी कभी कैपिंग लगा देता है, जो कि Flipkart एक्सिस पे अभी तक नहीं लगा है, तो उस मामले में Flipkart एक्सिस अगेन बेटर है। बाकी इसके अंदर आपको कोई डोमेस्टिक lounge एक्सेस नहीं मिलता है, बाकी one percent flat everywhere. So ज़्यादा कुछ यूज़फुल नहीं है, लेकिन क्योंकि ये फ्री कार्ड है तो आप इसे अपने जेब में रख सकते हैं और अमेजोन से जब भी खरीद रहे हैं तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और बाहर कुछ भी ट्रांजेक्शन है तो वन परसेंट है, बट I would recommend अगर आपके पास Flipkart एक्सिस है तो वहाँ पे आपको डेढ़ परसेंट मिलता है, तो always go for Flipkart Axis. This is my fourth favourite card, that is B P C L S B I का कार्ड है ये, B P C L Octane का है ये। नॉन ऑक्टेन वर्जन भी आता है बट उसमें रिवॉर्ड पॉइंट्स थोड़े कम हैं। तो यहाँ पर जो मेरा ऑक्टेन वर्जन है इसका फ़ीस भी ज़्यादा है, like fifteen hundred plus G S T, लगभग अठारह सौ के आसपास आ जाता है वो। और इसमें आपको रिवॉर्ड पॉइंट जो मिलते हैं, जब आप बी पी सी एल के आउटलेट से फ्यूल भराते हैं तो सिक्स पॉइंट टू फाइव का आपको रिवॉर्ड पॉइंट मिलता है, इक्वलेंट रिवॉर्ड पॉइंट मिलता है, प्लस वन परसेंट का आपको फ्यूल सरचार्ज। सिमिलरली आप ग्रॉसरी वगैरह शॉपिंग करते हैं, लाइक मैं डी मार्ट वगैरह में काफ़ी कुछ खरीदता हूँ तो मैं वहाँ भी इसे यूज़ करता हूँ कि वहाँ भी ये टेन रिवॉर्ड पॉइंट देता है, that is equal to two point five percent of the cashback. तो मैं फ्यूल और ग्रॉसरी के लिए इसे यूज़ करता हूँ। इवन डाइनिंग में भी, डाइनिंग में भी आप बाहर कहीं से लेते हैं तो वहाँ पर भी आपको ढाई परसेंट का कैशबैक दे देता है। तो इन तीनों सिनेरियो में ये मुझे काफ़ी मेरा फेवरेट कार्ड है। इसमें भी आपको लाउंज एक्सेस मिलता है वन इन एवरी क्वार्टर, यानी टोटल चार हो गया। तो अभी तक का सबसे ज़्यादा लाउंज एक्सेस देने वाला था HDFC Millennia, क्योंकि इसमें आपको आठ लाउंज एक्सेस मिलते हैं, दो एवरी क्वार्टर में। Flipkart एक्सिस में एक मिलता है, Amazon Pay ICICI में ज़ीरो और S B I B P C L में ऑक्टेन में आपको चार मिलता है। इसका जो नॉन ऑक्टेन वर्जन है वहाँ पे रिवॉर्ड पॉइंट कम है और चार्जेस भी कम है, like four ninety nine plus G S T, but उसमें भी सेम बेनिफिट्स है। आई मीन अगर रिवॉर्ड पॉइंट्स के अलावा रिवॉर्ड पॉइंट कम है बट फीचर्स आर सेम. आपको डाइनिंग में, ग्रॉसरी शॉपिंग, वहाँ भी कम कम रिवॉर्ड पॉइंट मिलेंगे, बट यस वहाँ भी आपको रिवॉर्ड पॉइंट मिल जाते हैं। तो ये चार थे मेरे फेवरेट जो मैं मोस्टली सारे ट्रांजैक्शन में यूज़ करता हूँ। अभी अगर आपके पास गाड़ी वगैरह है then S B I B P C L आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होगा। नहीं तो आप दो क्रेडिट कार्ड आग बंद करके रख सकते हैं अपने पास मेरे हिसाब से, जो कि है Flipkart Axis and H D F C Millennia. ये दो क्रेडिट कार्ड अगर आप लेना चाहते हैं तो आप ज़रूर लीजिए। Flipkart एक्सिस आप वेट करिए, जब Flipkart अपने ऑफर में निकालता है तभी फ्री देता है, और HDFC Millennia पे भी ट्राई करिए कि आपको कोई ना कोई ऑफर मिले जिससे आपका लाइफ टाइम कार्ड फ्री हो जाए। तो ये दोनों ऑफर मिल जाने के बाद भाई एकदम ही बढ़िया कार्ड है ये। ये चार मेरे फेवरेट कार्ड है, बट इनके अलावा मैं कुछ Credit Cards यूज़ करता हूँ जो कि बहुत ही नीड बेसिस है। जैसे कि मैं आ, मेरे घर में एयरटेल का पोस्टपेड कनेक्शन है, प्लस एयरटेल का डीटीएच कनेक्शन भी है। मेरे घर में मोस्टली सबका एयरटेल ही है। तो वहाँ पर ये जो Axisbank का एयरटेल कार्ड है ये बहुत यूज़फुल होता है। लाइक इसमें आपको 25% कैशबैक मिलता है all the Airtel payments, like आप रिचार्ज करते हो, एयरटेल का बिल पे करते हो using the Airtel thanks app, तो वहाँ पे 25% मिलता है, अप टू 300 का कैपिंग है वहाँ पे। सिमिलरली आप 10% का आपको बिल पेमेंट्स पे भी मिलता है, अगेन वहाँ पे 300 का कैपिंग है। इवन 10% का कैशबैक आपको Swiggy, Zomato and big basket पे मिलता है, उस पर भी आपको कैपिंग है। बाकी फ्लैट 1% कैशबैक हर जगह है। तो ये बहुत ही नीड स्पेसिफिक है। मैक्सिमम कैशबैक मैंने जो अंडरस्टैंड किया इसे आप निकाल सकते हैं वो है लगभग 600 तक, या फिर स्विगी जोमेटो का भी जो आप 10% निकालते हो वो भी आप 250 ऐड कर सकते हो। तो मोस्ट ऑफ द टाइम मैं इसको यूज़ करता हूँ जब मैं एयरटेल या फिर मेरा बिल पेमेंट्स कर रहा हूँ। तो 600 तो कहीं नहीं गया आपका पर मंथ, तो 7200 इन एन ईयर तो आप इजीली कमा सकते हो। इस पर भी 500 का आपको चार्ज देना पड़ता है। 2 लाख आप लिमिट क्रॉस करोगे तो देन वो आपका चार्ज वे ऑफ हो जाएगा। तो ये क्रेडिट कार्ड बहुत ही नीड स्पेसिफिक अगर आपको चाहिए तो चाहिए, बट ये वन ऑफ द ये भी कार्ड काफ़ी अच्छा है। तो मेरे पास ऑलरेडी एक्सिस के कार्ड हैं तो इसलिए मेरे कोई कार्ड नहीं मिला, बट मैंने मेरे डैड ने अप्लाई किया तो उनको मिल गया, तो मैं यूजली उनके कार्ड से पेमेंट वगैरह करता हूँ। ये नेक्स्ट जो कार्ड है ये है bankofbaroda का कार्ड। ये कार्ड भी मैंने अभी रिसेंटली लिया था क्योंकि bankofbaroda पे भी काफ़ी ऑफर्स आते थे, इसलिए मैंने ये लिया था। ये भी मुझे एक ऑफर में मिला था जब लाइफ टाइम फ्री दे रहा था bankofbaroda, तब मैंने ले लिया। ये प्रीमियर कार्ड है, इसमें भी आपको मेन तो लाउंज एक्सेस मिल जाता है और बाकी जब भी bankofbaroda के जो ऑफर्स वगैरह आते हैं उस पर आपको मिलता है। तो ये कार्ड भी मैंने लाइफ टाइम फ्री मिला था, इसके लिए मैंने ले लिया। लेकिन ओवरऑल आई वुड से मेरे पास जो पांच Credit Cards हैं मैं उससे काफ़ी यूज़ करता हूँ, इंक्लूडिंग दिस एयरटेल।
एक्सिस कार्ड और जो चार कार्ड मैंने आपको पहले बताया। तो उसमें से दो मैंने कहा कि आप आग बंद करके आप जा सकते हैं like H D F C Millennia and Airtel Flipkart Axis वाला कार्ड। ये दोनों कार्ड आपको बहुत ही यूज़फुल रहेंगे और काफ़ी बेनिफिट्स आपको देंगे। तो ये था मेरा रिव्यू, कंक्लूजन और मेरा सजेशंस कि आपको क्रेडिट कार्ड लेना चाहिए और कौन से लेने चाहिए और कैसे आपको क्रेडिट कार्ड का डिसिप्लिन मेंटेन करना चाहिए। आपको कुछ क्वेश्चंस है, क्वेरीज है तो आप ज़रूर उसे कमेंट सेक्शन में बताइए, हम उसे डिस्कस करेंगे। और ऐसे कंटेंट के लिए सब्सक्राइब करें BeTech को। Till then bye and take care.